नमस्कार, Swadesh Vishesh में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल। अपने स्वीट 16 में पहुंच चुकी माइक्रो ब्लॉगिंग साइट में बड़ा बदलाव हुआ है और Twitter में Edit Button आ गया है। जी हां, जिसको लेकर काफ़ी वक्त से डिमांड चल रही थी। एक बार तो Twitter के सीईओ ने यहां तक कह दिया था कि कंपनी शायद कभी Twitter पर Edit Button नहीं लाएगी, और जब मस्क ने Twitter खरीदने का ऐलान बनाया था तो इस Edit Button की पैरवी की थी। फाइनली Twitter यूजर्स को Edit Button दिया जा रहा है, जिसके चलते Twitter के 320 मिलियन से ज्यादा एक्टिव यूजर्स काफी एक्साइटेड भी हैं। लेकिन इस एक्साइटमेंट में भी पेच है। क्या है वो पेच? पेश है रिपोर्ट।
आखिरकार खत्म हुआ इंतजार। Twitter में आया Edit Button का Option. Edit के लिए सिर्फ 30 मिनट का मिलेगा मौका। जी हां, लंबे समय से Twitter यूजर्स Edit Button की मांग करते आए हैं और अब फाइनली कंपनी ने टेस्टिंग शुरू कर दी है। अब ट्वीट एडिट किए जा सकेंगे। यह है Twitter का ऑफिशियल हैंडल से किया गया पहला एडिटेड ट्वीट, जिसके जरिए Twitter में Edit Button देने की बात कही है और ये भी कहा गया है कि अभी इसकी टेस्टिंग हो रही है। हालांकि यहाँ भी काफ़ी टर्म्स एंड कंडीशन है जो इस तरह है। फिलहाल फीचर सभी यूजर्स को नहीं मिलेगा। पहले Twitter ब्लू सब्सक्रिप्शन यूजर्स को ही मिलेगा फीचर। Twitter ब्लू सब्सक्रिप्शन के लिए $4.99 हर महीने देने होंगे। एडिटेड ट्वीट्स के साथ लेबल होगा, जिस पर टैप कर ओरिजिनल ट्वीट दिखेगा। ट्वीट करने के बाद 30 मिनट तक ही ट्वीट में एडिटिंग कर पाएंगे। कंपनी ने कहा है कि एडिट ट्वीट फीचर से लोग टाइपो या मिस टैग्स को दोबारा ठीक कर सकेंगे। Twitter के मुताबिक एडिट हिस्ट्री देने की वजह से क्रेडिबिलिटी भी बनी रहेगी, क्योंकि लोग असली ट्वीट कभी भी पढ़ सकेंगे। वैसे तो शुरुआत से ही Twitter यूजर्स ट्वीट के लिए Edit Button की मांग करते आए हैं, लेकिन Twitter ने अब तक ट्वीट को एडिट करने का Option नहीं दिया था। जब एलन मस्क और Twitter के बीच डील चल रही थी, तब एलन मस्क ने भी Edit Button Option को लेकर एक पोल करवाया था। एलन मस्क के पोल पर 74% यूजर्स ने कहा था कि हाँ, Edit Button होना चाहिए, जबकि 26% यूजर्स Edit Button नहीं चाहते थे। फिलहाल Twitter ब्लू सब्सक्रिप्शन फीचर कुछ ही देशों में है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड के लिए यूजर्स के लिए ये फीचर रोल आउट हो रहा है और धीरे धीरे सभी देशों में ये फीचर जल्द ही मिल जाएगा। ET now Swadesh.
चलिए, तो ये तमाम पैच Twitter के Edit Button के साथ जो आ रहे हैं, लेकिन काफ़ी सारे सवाल भी यहाँ पर खड़े होते हैं इस नए Edit Button के साथ। क्या है वो सवाल और किस तरह से अब Twitter को इस्तेमाल करने का तरीका बदल जाएगा? Twitter एक माइक्रो ब्लॉगिंग वेबसाइट जिस तरह से जानी जाती थी, क्या वो उसी तरह से अब आगे चलकर भी जानी जाएगी? इस तरह के सवाल हम पेश करेंगे हमारे पैनलिस्टों के सामने। Utpal Khot, social media expert हमारे साथ है, Abhishek Asthana, founder Ginger Monkey हमारे साथ है। आप दोनों का स्वागत है इस पेशकश में। अभिषेक, आपके पास आऊंगी सबसे पहले। याद है जब व्हाट्सएप ने मैसेजेस को डिलीट करने का Option दिया था, और अब हम जब कोई मैसेज डिलीट करते हैं तो लोग पूछते हैं कि बताओ क्या डिलीट किया। तो अब क्या Twitter पर भी ऐसे होगा, लोग हमसे पूछेंगे स्टेटस डालने के बाद अगर उस पर एडिट होने का स्टैंप आ जाएगा, बताओ क्या एडिट किया? <laughs>
देखिए, नहीं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मुझे खुद Twitter पे करीब 12 साल हो गए। I was one of the early users और हमेशा से ये एक मांग रही लोगों की कि एक Edit Button चाहिए, कि कई बार मिस्टेक्स होती है, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है, उस वजह से आपको पूरा ट्वीट डिलीट करना पड़ता है और उस पर जो भी आपको एंगेजमेंट्स आई हैं, लाइक्स आई हैं, रिट्वीट्स आए हैं, वो सब चले जाते हैं। तो वो काफ़ी एक अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है। बाकी सारी सोशल मीडिया ऐप्स ये फीचर आपको देती हैं कि जो भी आपने लिखा है वो आप एडिट कर सकते हो। और अभी और इस वजह से क्या हुआ कि काफ़ी सारे मीम्स भी हुए हैं। एक बार तो डोनाल्ड ट्रंप ने 2017 में कुछ ट्वीट किया था कि डिस्पाइट the media coverage, वो कवफेफे बन गया, तो कवफेफे एक मीम बन गया, चारों तरफ फैल गया वो, और काफ़ी मतलब it became a viral sensation. So इस वजह से भी काफ़ी सारा Twitter पे एंगेजमेंट मिला है लोगों को कि स्पेलिंग मिस्टेक्स की वजह से भी। लेकिन ये था एक नेसेसिटी थी, जरूरत थी लोगों के पास कि कई बार क्या होता है कि हम जैसे कि हम एजेंसी चलाते हैं, काफ़ी सारे हमारे ब्रांड्स, हमारे क्लाइंट्स हैं, और उनके लिए अगर सपोज कुछ ट्वीट करना हो या कुछ लिखना हो तो हमें 4 बार सोचना पड़ता है, क्योंकि Twitter है, यहाँ पे अगर कुछ मिस्टेक हो जाए तो आप एडिट नहीं कर सकते। कई बार क्या होता है कि आपने देखा होगा कि कई बार लोगों ने अपने खुद के अकाउंट से, पर्सनल अकाउंट से लॉगिन करके और ब्रांड अकाउंट का कुछ लाइक कर दिया हो या कुछ लिख दिया हो ऐसा, वो एडिट नहीं हो पाता। लोग स्क्रीनशॉट ले लेते हैं उसका, और उसमें कई बार तो लोगों के जॉब्स ही चली गई हैं इस चक्कर में। तो I think एक बड़ा बदलाव था जो चाहते थे लोग, वो आया है। हालांकि सिर्फ 30 मिनट्स तक के का ही विंडो है जिसमें आप वो चेंज कर सकते हो, लेकिन फिर भी I would say this is a welcome change and लोगों को ये पसंद आएगा और I think Twitter का जो ग्रोथ है उसमें भी इसमें हेल्प मिलेगी।
उत्पल, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
जी जी, आ रही है, अभी आ रही है।
जी, तो मैं आपसे पूछ रही थी कि जी आपका क्या विचार है इस Edit Button को लेकर और क्या आप इत्तेफाक रखते हैं अभिषेक की बात से?
जी जी, मैं पूरा इत्तेफाक रखता हूँ और मैं इनफैक्ट खुश हूँ कि 30 मिनट्स का ही विंडो दिया गया है, क्योंकि जैसे ही अगर आप कोई गलती करते हो, काफी टाइम आपने देखा होगा कि इलेक्शन का विश्लेषण चल रहा है तो उसमें लिख दिया जाता है कि फलाना फलाना 2000 सीटों से आगे चल रहे हैं, तो अब वो 2000 सीटों से आगे चल रहे की जगह पे एक जीरो मिस हो गया, 200 हो गया, तो वो ट्वीट पोस्ट होते ही हमको रियलाइज हो जाता है कि भाई ये गलती से हुआ है, तो हम उसको इमीडिएटली करेक्ट करते हैं। तो मतलब जो अनइंटेंशनल मिस्टेक हो जाती है टाइप करते वक्त, जो टाइपोज जिसको हम बोलते हैं, वो हम तुरंत करेक्ट करते हैं। सो 30 मिनट्स डेफिनेटली बहुत अच्छा विंडो दिया है जहां पे हम उसको करेक्ट कर सकते हैं। या मान लीजिए हमने कोई ट्वीट पोस्ट किया, हमारे कलीग्स, हमारी फैमिली या जो भी हमारे सहकारी है, उनसे वार्तालाप होता है, वो बोलते हैं कि नहीं भाई तुमने थोड़ा सा स्ट्रांग लिख दिया, इसको हल्का कर दो, तो हम इमीडिएटली आके उसको एडिट कर सकते हैं। लेकिन 30 मिनट से ज्यादा अगर दे देते हैं तो हो सकता है कि मतलब आप जानबूझ के उसका गलत तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते थे। तो वो 30 मिनट्स वाला काफी सोचा समझा स्ट्रेटेजी है Twitter का, और वो एम्पल विंडो है जिसके अंदर अगर आपसे कोई गलती हो जाती है या अगर आपको कोई एडिशनल हैशटैग उसमें ऐड करना है तो आप वो कर सकते हो उसके अंदर। सो मेरे हिसाब से मतलब बहुत अच्छा मूव है और इसकी काफी टाइम से जरूरत थी, क्योंकि स्पेशली क्रंच टाइम जो होता है जहाँ पे कोई एक्टिविटी चल रही है और हम जल्दी में जब ट्वीट लिखते हैं तो कई बार होता है कि टाइपोज हो जाते हैं मोबाइल से, खास करके जल्दी जल्दी में टाइप करते वक्त वो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है। तो इसके लिए Edit Button बहुत जरूरी था और मेरे को नहीं लगता कि इसके वजह से कोई किसी की इंटेग्रिटी क्वेश्चन करेगा, because आपको हिस्ट्री जानने का भी वहां पे Option है। मतलब आप क्लिक करोगे तो आपको पहले का ट्वीट जो ओरिजिनल ट्वीट था वो भी दिखेगा, तो लोग समझते हैं कि अच्छा यहाँ पे स्पेल।
तो ये बात तो आप दोनों की बिल्कुल सही समझ में आ रही है कि जो ट्वीट लिखते वक्त आपसे ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हो जाती हैं, जो आप टैगिंग्स भूल जाते हो, जो छोटी मोटी चीज़ें जो छूट जाती है, वो शायद इस Edit Button के बाद आप कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं अगला सवाल पूछूं, अभिषेक मुझे बताओ आप दिन में कितने ट्वीट डालते होंगे ऑन एन एवरेज?
ये मुझे 12 साल हो गए, तो मेरे डिफरेंट लाइफ स्टेजेस में मैंने Twitter यूज किया है। जब मैं स्टूडेंट था, जब मैंने MBA करने गया,
मौजूदा स्थिति में आप एक ट्वीट जब डालते हैं तो कितने मिनट में आप देखते हैं कि 100 से ज़्यादा रीट्वीट्स या लाइक्स आ जाते होंगे?
बस। I think पहले मिनट में ही आ जाते हैं इतने, तो पहले मिनट में। तो अभी अब मेरे कुछ 1.4 मिलियन followers हैं। तो अभी क्या होता है कि अगर कुछ मैचेस चल रहे हैं या कुछ लाइव इवेंट चल रहा है और उस वक्त मैंने ट्वीट किया तो वो एक मिनट में 100 से ऊपर चले जाते हैं।
हाँ। ये सवाल मेरा पूछने का मकसद ये भी था क्योंकि जैसे कि हम सब जानते हैं कि Twitter पर तरह तरह की चीज़ों पर बातचीत होती है, अलग अलग लोगों के मत होते हैं, उसको लेकर कई सारे मतभेद भी होते हैं। लेकिन समझने की बात यहाँ पर एक ये भी है, ठीक है गलतियाँ सुधार लेंगे, आपके पास 30 मिनट की एक विंडो होगी, लेकिन कहीं ना कहीं Twitter जिस पर हम बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्शियल बातें जो हैं वो होती हुई देखते हैं, ब्लेम गेम होता है, कहीं ना कहीं वो रुकेगा तो नहीं इसको लेकर। लेकिन क्या अभिषेक आपको ऐसे नहीं लगता कि फॉर एग्जाम्पल किसी ने किसी मुद्दे पर अपना एक स्टैंड रखा, अगर कोई शख्स आपके जितना फेमस है या चलो उतना भी नहीं है, लेकिन कुछ लोगों ने उनके ट्वीट्स पढ़ लिए, देख लिए, तुरंत अपने स्टैंड को एडिट करके एक नई पोस्ट डाल दी, ऐसा होने के कितने चांसेस हैं? कहीं ना कहीं यहाँ पर बहुत सारे लोग, क्योंकि मैं आर्टिकल्स पढ़ रही थी तो कह रहे थे कि a better version of Twitter आपको देखने को मिलेगा। क्या अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करने के पीछे जो हमें फ्रीडम मिलती थी वो कहीं ना कहीं ख़त्म नहीं हो जाएगी? क्या हम बहुत ज़्यादा कंसर्न होकर और बहुत ध्यान से नहीं स्टेटसेस डालेंगे अब Twitter पर?
देखिए, अब देखिए ये बात भी है कि 30 मिनट ही क्यों, 29 मिनट क्यों नहीं, 31 मिनट क्यों नहीं, 1 घंटा क्यों नहीं। तो कहीं ना कहीं तो एक बार Twitter ने एक स्टैंड लिया है कि हाँ 30 मिनट्स का एक विंडो में रखेंगे, एंड 30 मिनट्स एक इनफ टाइम है कि आप कोई भी छोटी मोटी मिस्टेक्स है वो आप सॉल्व कर लीजिए या करेक्ट कर लीजिए। और इसका एक और मुद्दा ये भी है कि ऐसा कभी ना हो जाए कि आपने कुछ ऐसा कुछ ट्वीट किया हो और उसकी काफी सारी लाइक्स या रिट्वीट्स हो गए हैं और Twitter का एल्गोरिथम को लग रहा है कि ये जो ट्वीट है इसको मुझे मैक्सिमम लोगों को दिखाना चाहिए, और जब वो स्टेज पहुंचे और आपने एडिट कर दिया और कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल सा डाल दिया वहां पे, तो वो क्या हुआ कि उस वक्त उस ट्वीट पे अच्छी खासी एंगेजमेंट आ गई है और वो लोगों को दिख भी रहा है, और उस वक्त आपने कुछ उसका मतलब ऐसा कुछ एडिट कर दिया जो कि गलत है, जो कि नहीं जाना चाहिए, और उस वक्त में Twitter को दिक्कत होगी।
हम्म
इसलिए उन्होंने क्या किया कि 30 मिनट्स का ही विंडो रखा कि भाई ऐसा ना हो जाए कि 30 मिनट्स के बाद उन्होंने ये अज्यूम किया कि 30 मिनट्स तक लोगों के उतने रीच नहीं आती है, ठीक है। अब कई केसेस में ऐसा होगा कि जैसे सेलिब्रिटीज होते हैं जिनके 10 मिलियन से ऊपर followers हैं, उनके तो पहले 5 मिनट में ही वो एक वायरल मैसेज बन जाएगा, है ना।
हम्म हम्म हाँ।
तो उनका तो है कि अगर मिस्टेक <clears throat> मतलब वो उस 5 मिनट के अंदर भी अगर छठे मिनट में भी कुछ एडिट करके कर देते हैं, अगर कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं गलत फायदा उठाना, तो उनके लिए तो वो 5 मिनट ही इनफ है बेसिकली, कहने का मतलब ये है। तो Twitter ने सोचा होगा इस बारे में भी कि what could be the right window, कि 5 मिनट रखें कि 30 मिनट रखें कि 1 घंटा रखें। तो उन्होंने सोचा कि हमारे जो एवरेज यूजर्स हैं उनकी एंगेजमेंट तब तक नहीं फैलती है, तब तक वो एल्गोरिथम ट्रिगर नहीं होता है, तो आधे घंटे का उन्होंने विंडो दिया है। तो और लेकिन एक और चीज अच्छी भी ये भी है कि हिस्ट्री भी रहेगी उसके अंदर, तो आप क्लिक करके देख सकते हैं कि पहला ट्वीट क्या था, और एक स्टैम्प भी रहेगा ताकि कोई स्क्रीनशॉट लेके ना मतलब फैला सके इस चीज को। और लेकिन बात यही है कि देखिए अल्टीमेटली Twitter ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए हैं लास्ट 15 साल में, कई सारे एक्सपेरिमेंट्स फेल भी हुए हैं और कई सारे चीजें चली भी हैं। जैसे थ्रेड जो फीचर है Twitter का काफी से चला है, और उनका फ्लीट्स जो था वो उन्होंने बंद करना पड़ा उनको। तो ये एक्सपेरिमेंट्स Twitter करता रहता है और देखिए क्या इसका फ्यूचर है आगे।
कैसे लोग यूज करते हैं। काफी लोगों ने इसका वेट किया था, एलॉन मस्क ने भी बोला था इसके बारे में, और अब देखिए कैसे यूज करते हैं लोग और प्लेटफॉर्म।
तो अभिषेक, अब सवाल आपसे ये है, क्योंकि आपके पास 1.1 मिलियन या उससे ज़्यादा followers हैं, पैसे देकर आप ये सर्विस लेंगे क्या?
देखिए, मैंने तो आज तक पैसे नहीं दिए Twitter को की सर्विस लेने के लिए, और कि मुझे देखिए ऐसी बात नहीं है कि पैसे नहीं देना या देना है, ये बात है कि वैल्यू क्या मिल रही है आपको उस पैसे देके। क्या वो तो मुझे वो ऐसी कुछ वैल्यू दिखी नहीं कि मैं पैसे दूं Twitter को इसके लिए ताकि मैं मतलब बिकमिंग ए सुपर यूजर, मैं अपना एक कोहॉर्ट बना सकता हूँ जिसके अंदर मैं कुछ लोगों तक ही अपनी ट्वीट पहुंचाऊं और उनसे पैसे चार्ज करूं। तो ये जो पेड मॉडल जो है Twitter का, वो फॉर सुपर यूजर्स है कि जो कि Twitter से काफी पैसा भी कमाते हैं, उनका ये मेन सोर्स ऑफ इनकम भी है, तो ये उनके लिए ज्यादा इम्पोर्टेंट होगा। हम तो शौकिया तौर पे लिखते हैं, तो ऐसा कुछ वो नहीं है हमारे लिए।
और बहुत सारे लोग यहाँ पर शौकिया तौर पर ही लिखते हैं, बहुत सारे लोग शौकिया तौर पर ही अपने ओपिनियंस और अपनी बातें यहाँ पे साझा करते हैं इस वेबसाइट पर। और क्योंकि अब हम देख रहे हैं कि ये इंटरनल पूरी तरह से प्रोसेस में काम कर रहा है, उसके बाद ये Twitter ब्लू जो कि जो सब्सक्राइबर्स हैं पहले उनके पास जाएगा और अगर आप वो सब्सक्राइबर हैं तभी आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। और उसके बाद रीजन स्पेसिफिक होने के बाद धीरे धीरे जो है इस सर्विस को फैलाया जाएगा, ऑब्वियसली रिस्पॉन्स पर डिपेंड करता है। तो उत्पल, जैसा कि अभिषेक ने भी कहा कि वैल्यू क्या मिल रहा है पैसे देकर, वैल्यू तो बस हमें ये, अगर आप एक सोचे समझे सुलझे हुए शख्स हैं जो Twitter का इस्तेमाल करते हैं, तो एक्सेप्ट फॉर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को करेक्ट करने के अलावा और जो कुछ चीज़ें छूट जाए उनको ऐड करने के अलावा तो और कोई ख़ास आपके पास इसका यूज़ होगा नहीं ना इस बटन का।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, मेरे हिसाब से ऐसा कोई उसका स्पेसिफिक एडिशनल मेरे को बेनिफिट नहीं मिल रहा है। और वो जो 30 मिनट्स वाली बात जो अभिषेक कह रहे थे, उसमें मैं एक छोटा पॉइंट ये ऐड करूंगा कि Twitter की जो हाफ लाइफ होती है एक ट्वीट की, वो 20 मिनट होती है। मतलब जो लाइफ टाइम में Twitter के ऊपर आपकी ट्वीट जितना लाइक्स और रिट्वीट या कमेंट्स कमा लेगी, उसके अंदर से आधा आपको पहले 20 मिनट में मिल जाता है। तो that is the reason why वो 30 मिनट्स का विंडो आपको दिया हुआ है। अब इसके अंदर जो मेरी ग्रामेटिकल एरर है वो मैं तुरंत उसको करेक्ट कर लूंगा, बट इसके लिए पैसे वैसे देना ये मेरे को कोई सेंस नहीं बनेगा as a user. Yes, Twitter कर रहा है एज अ बिजनेस because उनको दिख रहा है कि काफी सारे लोग, जैसा कि अभिषेक ने बताया कि जो मतलब जिनका ब्रेड एंड बटर है, तो उनको दिक्कत नहीं होगी। There will be definitely a percentage जो इसको पे करके लेगा और वो अमाउंट कलेक्ट करके उनको थोड़ा सा वो एक्सक्लूसिविटी देके कुछ महीने, उसके बाद मेरे ख्याल से ये रोल आउट किया जाएगा across the globe, across the country, because India का जो मार्केट है, इंडिया के जो यूजर्स है, उनको आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। तो आप किसी एक क्रीम को देके बाकियों को बोलोगे आप सर्विस ही यूज नहीं कर सकते, ऐसा तो होने वाला है नहीं। तो वो इवेंचुअली सबको मिल जाएगा। हाँ, बट शुरू के कुछ महीनों में Twitter को कुछ एक्स्ट्रा अच्छी खासी कमाई होगी इसके ऊपर, इस वजह से ये रोल आउट कर रहे हैं।
तो एक अंडू का भी Option है अभिषेक, जो कि आने वाले वक्त में हमें शायद देखने को मिल सकता है, जिस पर काम होने वाला है। इसका क्या मकसद होगा? एडिट तो हमें समझ में आता है, लेकिन अंडू का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं?
इसकी मुझे जानकारी तो नहीं है इस टाइम पे। अंडू में भी आपने ट्वीट डाल दिया है, उसके बाद आपको रिवर्ट करना है तो कुछ हो सकता है, डिलीट का Option तो ऑलरेडी आपके पास है ही, तो I am not sure कि एडिट और डिलीट के बावजूद आपके पास और क्या Option बचता है अंडू करने का, तो मतलब मेरे को इसमें जानकारी तो नहीं है।
हाँ हाँ। अच्छा, तो एक ये जो 30 मिनट का विंडो है ना अभिषेक, ये अब देखिए आप फेसबुक पर आपके पास एक Option ही है, है ना, पोस्ट को एडिट करने का, आप किसी भी वक्त उसको कर सकते हैं। हाँ, वो एक स्टैम्प आ जाता है, पता चल जाता है जिसने भी आपकी पोस्ट देखी कि एडिटेड है। तो 30 मिनट का विंडो रखने के पीछे भी क्या तुक है, ये भी समझ में नहीं आ रहा। आप या तो उसको 5 मिनट ही रख देते, या तो आप उसको खोल ही देते पूरी तरह से।
देखिए, हाँ, जैसे कि बताया पैनलिस्ट ने हमारे कि 20 मिनट हाफ लाइफ होती है, तो कुछ सोच के उन्होंने डाला होगा कि ये एक 30 मिनट का विंडो है, लेकिन लार्जर इसका गोल ये है कि आप सपोज कल को मैंने एक ट्वीट लिखा, इसमें मैंने तारीफ करी है सचिन तेंदुलकर की, और जितने भी सचिन के फैंस हैं सबने उस ट्वीट को लाइक किया या फिर रिट्वीट किया। तुरंत मैं क्या किया कि जब मैंने देखा कि 1000 से ज्यादा सचिन के फैंस ने उसको रिट्वीट कर रखा है, मैंने उसको एडिट करके सचिन की बुराई कर दी उस ट्वीट पे, ठीक है। और अब क्या हुआ कि अब जब कोई थर्ड पर्सन देख रहा है तो अगर उतना नॉलेजेबल नहीं है, उसको पता नहीं है, उसको लगेगा कि सचिन की बुराई लिखी हुई है और ये सचिन के फैंस उसको लाइक क्यों कर रहे हैं और ये सचिन के फैंस के पास क्यों जा रहा है, कुछ कंट्रोवर्सी हुई है क्या, क्या सचिन में कुछ न्यूज आई है क्या, कुछ बुरी बातें की है सचिन ने या कुछ किया है। तो इस या ये तो बहुत ही मतलब सिंपल सा एग्जाम्पल है, इसके काफी कम्युनल ओवरटोन्स हो सकते हैं। You know how quickly hate spreads on Twitter. So अभी जबकि लोग स्क्रीनशॉट को ही एडिट कर करके फेक न्यूज फैलाते हैं, अब सोचिए कि एक ट्वीट को ही एडिट कर दिया जिसकी ऑलरेडी रीच आ चुकी है, तो ये काफी एक्सप्लोसिव सा बन सकता है सिचुएशन। और यही रीजन था जिसकी वजह से Twitter ने 15 साल तक इसको डिले करके रखा। और एक और एग्जाम्पल, एक और इसका नुआंस भी है कि Twitter क्या है कि एक रियल टाइम मीडियम है कि जैसे ही आप ट्वीट करते हो वो ट्वीट कई जगह डाउनलोड हो जाता है।
एग्जैक्टली।
तो अभी क्या है, कई सारे इसके जो क्लाइंट्स हैं, अराउंड 6 मिलियन यूजर्स हैं जो कि Twitter के मेन ऐप्स के अलावा बाकी ऐप्स पे काम करते हैं, मतलब लोग यूज करते हैं, सिर्फ ट्वीट हो गया तो ये ट्वीट वहां जाके डाउनलोड हो जाता है। अब एक बार आपके लोकल सिस्टम पे डाउनलोड हो गया ट्वीट और फिर से आपने कहीं एडिट किया, वो एडिट आपके जो लोकल कॉपी आपके पास है उसमें हुआ है कि नहीं हुआ है, इसकी गारंटी नहीं है। तो अभी क्या है कि वो एडिट करना टेक्निकली भी बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि एक बार आपके जैसे कि फोटो खींची किसी ने और आपके पास आ गई, आपने सेव कर ली, स्क्रीनशॉट ले लिया और उस फोटो में किसी ने कुछ चेंज किया तो आपके लोकल कॉपी पे चेंज नहीं हो पाएगा उसमें। ट्वीट का भी यही इशू है कि Twitter एक बार आपके पास आ गया, आपके सिस्टम पे आ गया, आपके फोन में आ गया एक बार, और किसी ने उसको ओरिजिनल सोर्स पे एडिट किया हो, वो दोबारा आपकी कॉपी को एडिट भी हो जाए, वो डिफिकल्ट है।
तो इसलिए डिफिकल्टी तो रहेगी हमेशा। और अभी भी जो Twitter ने Edit Option निकाला है ये कितना फुल प्रूफ है वो देखने वाली बात है, क्योंकि ये प्रॉब्लम तो हमेशा रही है इनके साथ।
बिल्कुल, अभी तो इसका जी बिल्कुल ये भी देखना होगा कि इतने सारे एक्सपेरिमेंट, जैसे कि आपने शुरुआत में भी कहा कि इतने एक्सपेरिमेंट Twitter लगातार करते हुए आया है, तो उसमें से कितने हिट हुए हैं, कितने फ्लॉप हुए हैं, उसकी कहानी हम सब जानते हैं, लेकिन ये Edit Option के पीछे डिमांड बहुत थी। अब उत्पल, सवाल यहाँ पर ये उठता है कि Twitter ब्लू ये फॉर्मेट मौजूदा स्थिति में भारत में क्या वाकई प्रसिद्ध है, और अगर है तो किन लोगों के बीच में प्रसिद्ध है?
नहीं, ये Twitter ब्लू फॉर्मेट भारत में प्रसिद्ध होगा भी, और जो टीनेज क्राउड है, जो यंगर क्राउड है, ये इसकी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होगा। प्लस वो लोग अट्रैक्ट होंगे जो इसके अंदर से अपना बिजनेस चला रहे हैं, कुछ पैसा बना रहे हैं। जैसा कि अभिषेक ने कहा कि कुछ यूजर्स ऐसे जो सिर्फ अपने मत रखते हैं, अपने व्यूज रखते हैं, वो तो पैसा देके इसको करने से रहे, बट अदरवाइज जो मतलब ब्रांड लॉन्च है, ब्रांड प्रमोशन कर रहे हैं, उनके लिए ये <coughs> इनकम का सोर्स है, तो वो उसको जाने नहीं देंगे, तो वो डेफिनेटली इसको सब्सक्राइब करेंगे। और इसकी जानकारी है काफी सारे यूजर्स जो 18 to 30 के एज कैटेगरी के हैं, उनके पास इसकी जानकारी ज्यादा है कंपेयर टू 30 प्लस वाले, और इस वजह से इसको रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा। ये इंट्रोड्यूस होगा तो इसको रिस्पॉन्स काफी अच्छा मिलेगा।
सब्सक्रिप्शन मॉडल क्या होगा इसका उत्पल?
नहीं, इसकी मेरे को डिटेल जानकारी नहीं है, बट जहां तक मैंने सुना है,
अभिषेक, आप बता पाएंगे इसके मॉडल के ऊपर?
ये सब्सक्रिप्शन मॉडल ये है जैसे कि वेरियस, जैसे कि नेटफ्लिक्स हो गया आपका, तो ये मंथली सब्सक्रिप्शन चलता है कि आप इतने पैसे, इतने डॉलर्स दो पर मंथ और आप you will be part of that exclusive club.
हाँ।
तो मेरे हिसाब से Twitter ब्लू एक ऐसा क्लब है जिसमें कि आपको जो सुविधाएं हैं Twitter की, जो first you will be the first users, पहले आपको मिलेंगी। तो Twitter ब्लू अभी नहीं आया है, Twitter ब्लू पहले से चल रहा था। Twitter ब्लू में बहुत सारी और भी चीजें हैं जो आप कर सकते हो। उसके साथ साथ उन्होंने Edit का Option भी पहले Twitter ब्लू यूजर्स को दिया है। तो कहने का मतलब है कि ये जो exclusive club of Twitter people हैं जो पैसा देते हैं, उनको जो सुविधाएं हैं Twitter की, जो वो पहले यूज करने को मिलेंगी। तो Twitter ब्लू को उन्होंने Edit Option भी दे दिया साथ में, ऐसे एक्सक्लूसिव क्लब समझ लीजिए। और एक बार उनके साथ टेस्ट करेंगे और अगर सही रहा तो आइडियली इनको ये लॉन्च करना चाहिए फॉर ऑल यूजर्स।
तो लेकिन एक जो बहुत बड़ा सवाल है और शायद ये रेपिटेटिव भी लगे इस शो पर अभी, इस पैनल पर भी उत्पल, जो एक स्टैंडर्ड बेंचमार्क था या जिस तरह की ब्रांडिंग थी Twitter को लेकर, उस पर कहीं ना कहीं बदलाव आने की बात तो नहीं यहाँ पर हो रही है, क्योंकि एक ऐसा स्टेटस जो कि अगर आपने एक बार डाल दिया तो वो बस चला गया, लेकिन अब वो एडिट हो पाएगा। एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये तो हृदय परिवर्तन हो गया है जो कि मेन पार्ट है Twitter का। तो ये फॉर्मेट अपने आप में बहुत बड़ा जो है वो बदलाव की ओर अब बढ़ रहा है। इसे आप कैसे देखते हैं, जो मेन छवि है Twitter की उसके लिहाज से?
और Twitter की छवि तो इससे नहीं बदलेगी, हाँ, लेकिन इसमें से थोड़ा सा लोगों की मानसिकता पे फर्क पड़ सकता है। जैसे आपने कई बार देखा होगा पर्सनल अटैक्स होते हैं, कम्युनल ट्वीट्स रहते हैं, जो मतलब एक लेवल के बाहर चले जाते हैं जहाँ पे लीगल एक्शन लिया जाता है। उसके बाद जब वो लीगल एक्शन इनिशिएट होता है तब वो इंसान आके वहां सॉरी बोल देता है। अब क्या होगा, अगर मैंने गुस्से में कुछ लिखा है, मुझे मेरी मिस्टेक रियलाइज हुई, तो मैं तुरंत उसको एडिट करके माफी मांग लूंगा, सॉरी बोल दूंगा या उसको एडिट ही कर दूंगा। और हो सकता है जो सामने वाली जो मतलब व्यक्ति है जिसके ऊपर मैंने कुछ लिखा है वो मेरे पे एक्शन नहीं ले, तो उसका जो परसेंटेज है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। अगर फिर भी किसी ने उसका स्क्रीनशॉट लिया है, एक्शन लेना ही है, तब तो फिर वो लेगा ही। लेकिन थोड़ा सा इसमें Twitter ने लोगों को अपनी गलती सुधारने का मौका दिया है। मैं इसको इस तरह से देखता हूँ कि अगर आप इसको गलत इंटेंशन से या रॉन्ग तरीके से यूज किए हो हेट्रेड फैलाने के लिए या किसी की बुराई करने के लिए, तो उस स्पर ऑफ the moment आप लिख देते हो, बट वो 2, 5, 10 मिनट में वो 30 मिनट्स का जो विंडो होता है कहीं ना कहीं थोड़ा गुस्सा शांत हो जाता है। फिर आप सोचते हो मैंने क्यों किया, कल लोग देखेंगे, वो कुछ लीगल एक्शन ले लेगा, मेरे को नोटिस आ जाएगी, चलो मैं इसको एडिट कर देता हूँ, तो वो एडिट हो जाएगा। हाँ, इससे Twitter की इंटेग्रिटी खत्म नहीं हो रही या कम नहीं हो रही है, बट जो पहले वाला था कि जो Twitter मतलब एक बार लिख दिया, लिख दिया, you cannot delete it, you cannot undo it, वो वही रहेगा, या तो आपको उसको डिलीट करना पड़ेगा, मतलब आप उसको अनडू नहीं कर सकते, आप एडिट नहीं कर सकते। वो वाला जो Twitter का इमेज था वो अभी बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसा हो जाएगा, जैसे कि इंस्टाग्राम या फेसबुक हुआ, कि आप अपनी कही बात को एडिट कर सकते हैं। So it is no longer standing unique जैसे पहले हुआ करता था, क्योंकि और कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं था कि जहां पे आप कुछ लिख के मतलब उसको एडिट नहीं कर पाओ, सब जगह होता था एक्सेप्ट Twitter. तो अब Twitter भी उन सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ शामिल हो गया, तो उसकी वो यूनिकनेस थोड़ी सी खत्म हो गई, वो रहेगा।
तो अभिषेक, इतने लंबे रेसिस्टेंस के बाद फाइनली इस तरह का विकल्प देने के पीछे ऐसी क्या बहुत बड़ी वजह रही होगी? क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये कोई नई मांग है, ये काफ़ी समय से मांग हो रही है, है ना? लेकिन अब इसको लाने के पीछे आपकी कैलकुलेशन, गणित क्या कहती है?
देखिए, मेरे हिसाब से Twitter की जो स्ट्रेंथ थी, जो उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, वो था स्कैर्सिटी, मतलब वो अभाव बेसिकली। आपके पास पहले उन्होंने 140 कैरेक्टर्स ही दिए थे। अब ये मतलब जो जब Twitter लॉन्च हुआ था तो वो ब्लॉग का जमाना था, जब ब्लॉग स्पॉट और ब्लॉगर और रेडिफ ब्लॉग्स रहते थे, जहां पे आपके पास कोई लिमिट नहीं है अपनी बातें कहने का। तुरंत एक ऐसा प्लेटफॉर्म आया जिसमें सिर्फ 140 कैरेक्टर्स ही मिलते हैं आपको अपनी बात एक्सप्रेस करने के लिए। और कई बार लोगों ने इसके बारे में बोला कि क्यों नहीं बढ़ाते हो आप स्पेस, हमको वर्ड छोटे करने पड़ते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक करनी पड़ती है, हम अपनी बात पूरी कह नहीं पाते। तो लेकिन वो Twitter का ही यूएसपी था कि वो बाइट साइज कंटेंट की आपको एक लाइन में ही सार मिल जाए, आपको फोर्स करता है ताकि आप अपने आप को एक्सप्रेस करो ब्रेविटी में, मतलब brevity is the soul of wit basically. तो it encourage writers to basically कि आप अपनी बातें और शॉर्ट में कहिए ताकि जो पढ़ने वाला है उसको मेहनत ना करनी पड़े। और ये जो था ये हमेशा Twitter का यूएसपी रहा है और इसके वजह से Twitter फेमस भी हुआ। नहीं तो Twitter का अगर देखा जाए तो आपकी कुछ बात कहनी है और आप लिख सको, वो काम आप फेसबुक पे भी कर सकते हो, ब्लॉगस्पॉट पे भी कर सकते हो और 50 जगह और भी कर सकते थे। लेकिन Twitter का जो यूएसपी था वो हमेशा स्कैर्सिटी रहा, और सिमिलरली एडिट ना करने का Option देना भी ये ऑल्सो अभाव दिखाता है कि आपने एक बात कह दी तो आप you have to be clear and you have to be concise कि आप जो कह रहे हो वो एक बार में सही कह रहे हो। और ये जो चैलेंज है ना, ये चैलेंज ही Twitter का यूएसपी था और इसीलिए उनकी मैनेजमेंट भी काफी चेंज हुई है, बोर्ड भी चेंज हुआ है। तो ऑफ कोर्स आप देखिए तो Twitter का जो होल्डिंग पैटर्न भी रहा है वो भी चेंज होता रहा है। तो क्या होता है कई बार कि एक बार जो चार्ज में है उसने जो कॉल लिया कि नहीं यार मुझे नहीं करना, ये मैंने ये प्रोडक्ट बनाया है और मैं नहीं चाहूंगा जो ये सोल है इसका वो डिस्ट्रॉय हो जाए। और लेकिन अगर आप जब जो मेकर है, जो फाउंडर है, वो खुद ही हट गया है बोर्ड से, तो अभी जब नए जो यूजर्स होंगे और सॉरी जो नए जो ओनर्स होंगे वो ऑफकोर्स जनता की बात सुनेंगे। और कई बार क्या होता है कि आप जनता की बात सुनते हो और चेंज कर देते हो तो कई बार गलत चीजें हो जाती हैं। लाइक एप्पल का भी था, स्टीव जॉब्स ने भी बोला कि मैं मार्केट रिसर्च नहीं करता, मैं लोगों को पता नहीं कि उनको क्या चाहिए, वो ये बात बोलते थे। तो उस सेंस में भी अगर देखा जाए Twitter ने अपना कभी भी कैरेक्टर लिमिट कम नहीं किया, बढ़ाया नहीं। अभी एक बार 280 कैरेक्टर्स किया था, लेकिन अभी भी 280 कैरेक्टर्स ही है, अभी बढ़ाया नहीं कभी उसको। सिमिलरली Edit Option उन्होंने हमेशा रिस्ट्रिक्ट रखा कि नहीं चेंज करेंगे। अब चेंज कर रहे हैं, वो भी एक छोटे से ग्रुप में कर रहे हैं टेस्ट करने के लिए कैसे चलता है।
हाँ
तो I think एक बार वो टेस्ट करेंगे और अच्छा रहा तो ही ये रोल आउट होगा। It's not a surety कि ये रोल आउट।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। अभी तक अश्योरिटी नहीं है, देखना होगा कि अगर फ़िलहाल तो किस तरह के फीडबैक आते हैं और एडिट करना वाकई कितना ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है। और 30 मिनट की विंडो हालांकि आपको Edit Option में मिलेगी और फिलहाल ये जो सर्विस है वो Twitter ब्लू सब्सक्राइबर्स के लिए ही अवेलेबल है। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का इस खास पेशकश में शामिल होने के लिए और Swadesh Vishesh में आज मुझे भी इजाज़त दें। नमस्कार।